चरित्रों से भरपूर है सागर की ये कथा।
પ્રાપ્ત થયેલા દ્રવ્યને પરોપકારમાં ખર્ચવું એ જ તેનું રક્ષણ છે. ચાણક્ય. विष्णुगुप्त ने कहा, धन की रक्षा किस तरह की जाए? प्राप्त धन की बस परोपकार के लिए खर्च कर डालो, वही रक्षा है। यदि परोपकार के लिए तुमने तुम्हारा धन खर्च नहीं कर दिया और जमा करके रखा, तो मानो एक दिन इसे कोई लूट जाएगा, खत्म हो जाएगा, रक्षा नहीं कर पाओगे। संग्रह करने से धन की रक्षा कभी भी नहीं होती। किसी को दान में देने से ही धन की रक्षा होती है, वही उनकी रक्षा कहलाती है। हो गई रक्षा। जिन रुपये को आप लोगों ने परोपकार के लिए खर्च कर दिया वो तुम्हारा हो गया, बाद में उसे कोई नहीं लूट सकता, इसकी चोरी नहीं होती, रक्षा हो गई, वो तुम्हारा हो गया। यदि आप कमाया हुआ पैसा परोपकार के लिए नहीं दे सकोगे तो वो तुम्हारा नहीं रहेगा, हम्म, और किसी का हो ही जाएगा। कोई चोरी करके ले जाएगा, या तो कोई लूट करके ले जाएगा, या तो वकील, डॉक्टर, वेश्या। अगर तो तुम मर जाओगे, तुम्हारे बाद तुम्हारे बच्चे इन पैसे का मन चाहा उपयोग करेगा, तुम्हारा तो नहीं रहेगा, तुम्हारे काम में तो आएगा ही नहीं। इसलिए यदि तुम्हारे काम में कमाई हुए धन को लेना हो तो परोपकार में तुम्हारे हाथों से ही दे दो, तुम्हारे पीछे कोई दान करने वाला है ही नहीं, अपने हाथों से करके चलो।